कि नमस्कार मैं चंदन उपाद्ध है आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत एवं अमिनेंदन करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल साइकुलाजी वाले गुरुजी में आज हम अपने क्लास में जिस महतपूर्ट टापिक पे बात करने वाले हैं वह सोद अभिकल्प कर लीजिए या अनसंधान अभिकल्प कर लीजिए या इसी कौप सध्धांतिक अभिकल्ब कर लिजिए तीनों का मतलब एक ही होता है बस अलग अलग नाम है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सोध अभिकल्ब क्या है देखिए इसमें दो बात आते हैं पहला सोध दूश्रा अभिकल्ब तो पहले समझ देते हैं कि सोध क्या है सिंपल वासा में अगर हम कहें ग्यान को बनाने के लिए जिन प्रवधियों का उपयोग हम करते हैं उसे हम क्या करते हैं सोद करते हैं यानि कि सोद क्या है किसी भी विशेवस्तु या किसी मुद्दे के बारे में जब हम गहनता से जाच करते हैं बैग्यानिक विधियों के अधार पर तो उसे हम क्या करते है सोद करते हैं अभिकल्पना का साब्दिक अर्थ होता है योजना अभिकल्पना को इंगलीज में करते हैं इसका साब्दिक अर्थ होता है योजना ठीक है तो सोद अभिकल्प अगर दोनों को मिला दिया जाए तो दोनों के बारे में हम देख लेते हैं सोद अभिकल्प या अन अनुसन्धान प्रक्रिया का महतपूर भाग है यानिकी ज्दमें जो अनुसन्धान होते हैं जो सोद होते हैं उसका एक महतपूर भाग कौन है कोल्ज अभीकलर है कोई भी सका आर्थ दिखले तyszर nos इसमेंdar का रहा है कि कोई भी आप सोधकार करेंगे उसका एक निशचित्र होता है उसका एक एक उद्द्दथ होता है ठीक हिं है बिना उद्द्थ के आप जो है कोई सोधकार नहीं कर सकते हैं । जैसे जासे अगर आपके जीवन में कोई उद्द्द Cette नहीं है कोई आपके जीवने का लच्ष नहीं है आप इदर उदर भहतं कैंगे आप जोसे जहां नहीं पहुशके जैसे आपको कहीन बाति इसका क्या है आपको जो हम राष्दा नहीं पता है थी कोई भी मुए एदर सोधकार आरंब करने से पूरो ही इधाद कर लिया जाता है इसमें कहने का अतात पर यह है कि जो सोधकार हम करते हैं उसका लच्छ और उसका जो है उद्देश क्या है सोधकार सुरू करने के पहले ही हम दिशाइड कर लेते हैं उसको क्लेरिफाइग कर लेते हैं इसको आइडेटिफाइग कर लेते हैं ठीक है सोध के उद्देश के अध्यन विशय के विविन पच्छो को उध्गातित करने के लिए पहले से बनाई गई जोजना को को हम क्या कहेंगे पहले से बनाए गई यह जना को ओगा की रूप रेका गुलू कुर्प की इना कि सोद के उद्देश का अधार पर यानि सोद का रिश्च का उद्देश के अधार पर अध्यन करने के लिए यानि की सामने रखने के लिए पहले से बनाई गई वह जना की रूप रेखा एक ब्लूप्रिंट उसको हम क्या करते हैं किसी भी रिशर्श को सुदू करते हैं तो एक जÖPhnde करते हैं और नकॐँ नक्सा बनाते हैं उसको ब्लूप करा जाता है इसको रूप कारे करते हैं तो पहले उसका रूप रिखा बनाते हैं कि इसका समस्या क्या होगा इसकी सीमा क्या होगी कौन सी बिधी अपनाएंगे क्या टूल्स लगेगा यह सब हम पहले से क्लियरिफाई करते हैं तो इसी यह सब जो योजना बनाते हैं तो इसको हम क्या करते हैं सोध अभ न injuries teते संबंदीत है में उस योजना से संबंदीत है जिसके द्वारा अवश्य सुचनाओं का भिकाश किया जयाता हarenthि को यिसew नाम क्या होता है धुश्य्रा एक योजना से संबन्स होता है तो एक नहीं प्रकार के शुचनाओं का विकास किया जाता है ठीक है सोध अभिकल्प जो आप बनाएंगे तो उसमें पूरा जो है एक तरह से सोध में आपको जो जो करना है वो पूरा संचेव उसकी रूप रेखा बनी होती है उसका विकास किया जाता है तिक्षब कर रहे हैं कि सोद का अभिकल्प जो होता है वो एक योजना यारोनि याने कि किसी सोधिकारने के लिए पहले से जो हम एक प्लानिंग करते हैं ठीक है अब के बाद सनचना सोध की सना गस इस सबस्च करते हैं कि इसाल समद्विर प्रशनों का उत्लप रापत किया जा सेग게 मतलब इसकी रचना इस प्रकार की जा सकती है कि जो सोद समंदी हमारे प्रस्ण है उसका उत्तर प्राप्ट किया जाता है तो यही कह रहा है कि सोद अभिकल के माध्यम से क्या है सोद समंदी प्रस्णों को उत्तर प्राप्ट गया जाता है तिसरा परिभासा क्या है यह कर रहें कि क्या कि कि कितना किस तरीके से इत्यादिक समद्य निर्मार लेने के लिए किया गया बिचार अध्यान की योजना या अध्यान अभिकल्ब का निर्मार करता। किस तरीके से किया जाएगा इत्यादिका के समन्द में जब हम कोई डिसीजन लेते हैं तो उसके लिए सोध अभिकल्प का हम निर्मार करते हैं तो यह दो-तीन परिफासा हुई ठीक है अब लोग देख लेते हैं अगला यह इंग है मैं सोध प्रक्रिया में के सोध अभिकल्प का महत्व अबिकल्फ और उसका महत्व क्या है उसकी क्या है तेनों बाते आप कहेंगे एक ही पता है लीटर अबज ब्रूम कर लियाए ट्यक्ता है तो जो समय समें के लिशा निदेश करता है उसको यह पता चलता है कि अभी कितना सोद करना है…" छोता होता है जब कोई होता है सोधविकल हमारा च्छितर है क्या हमार च्छितर है और वह reminders में होगा और उसकी बात उसकी सीमा क्या है तो यह जो है सोद अविकल्प के माध्यम सब को असानी से पता चल जाता है तीसरा है सोद प्रक्रिया में तूटियों को कम करने मदद करता है जो आप गलतियां करते हैं जब आप पहले से कोई रिशर्च डिजाइन बना लेंगे तो सोद प्रक्रिया में जो आप से गलती होती है सोद करने में जो गलती है होती है क्या है वो कम करने में मदद करता है अगला हेडिंग आपका महत्व है पुर्वागरा को कम करने मदद करता है यानि कि पुर्वागरा क्या होता है किसी भी विचाय के बारे में बना ले गई पह अभिकल्प के प्रयोग से सटिक और विसुसनी परडाम प्राप्त किया सकते हैं मतलब एक सोध अबिकल्प अगर आप पहले से एक ऐसा जो रूप रेखा तयार कर लिए एक ब्लूप्रिंट तयार कि लिए तो माले जी आप जब रूप रेखा तयार कर लेते हैं तो आपका आ मतलब इसके माध्यम से अब सोध अबिकल्प बना लेते हैं तो आप वे वे समय की भंशत होती है तो इसमें की बचल बना लेते हैं तो महारे समय की बहुत में Saatma heading. जिसका हम अध्यन करका आधियन है, इसका हम समिच्छा करके यह हम को पता चल सकता है कि हमारा सोद है वह सही anecdot है जल रहा है% सहीज चल रहा यह नहीं चल रहा है. तो यह कुछ सोद का महत्व हुआ यह सोद की विशिष्टा है हुई यह सोद का उपयुगता हुआ तो आज हम लोगों ने सोद अभिकल्प या अर्थ देखा परिभाशा देखा और इसके महत्व को समझने का प्रयाज किया इसके महत्व को समझने का प्रयास किया ठीक है मिलते हम अपने अगले क्लास में वीडियो को पुरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद